नमस्कार, मेरा नाम निशा ओझा है और आप D T W twenty four news देख रहे हैं। बिहार में विधान परिषद चुनाव को लेकर के अब बड़ी खबर सामने आ रही है। BJP ने प्रत्याशियों के नामों की घोषणा कर दी है। आपको बता दें कि दो सीटें खाली थी, एक सुशील कुमार मोदी की तो दूसरी विनोद नारायण झा की। विनोद नारायण झा की सीट पर शहनवाज हुसैन के नाम पर BJP ने मोहर लगा दिया है, तो वहीं दूसरा सीट जो सुशील कुमार मोदी की थी उस पर मुकेश सहनी के नाम पर चर्चा हो रही है, जो लगभग लगभग तय माना जा रहा है, लेकिन औपचारिक रूप से इसकी घोषणा अभी नहीं की गई है। भारतीय जनता पार्टी ने विधान परिषद उपचुनाव को लेकर के प्रत्याशियों के नामों की घोषणा कर दी है। पूर्व केंद्रीय मंत्री और वरिष्ठ भाजपा के नेता शहनवाज हुसैन विधान परिषद उपचुनाव के प्रत्याशी बनाए गए हैं। एनडीए की ओर से दूसरे प्रत्याशी पशुपालन मंत्री मुकेश सहनी के नाम पर चर्चा हो रही है, लेकिन अब तक इसका औपचारिक रूप से घोषणा नहीं किया गया है। भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री शहनवाज हुसैन को लेकर के पार्टी ने बड़ा दांव खेला है। शहनवाज ने लंबे समय तक केंद्र की राजनीति में अपना दबदबा बनाए रखा, लेकिन अब भाजपा उन्हें बिहार की राजनीति में ला रही है। ऐसा माना जा रहा है कि विधान परिषद में चुने जाने के बाद उन्हें बिहार सरकार से भी एक बड़ी जिम्मेदारी मिल सकती है। शहनवाज हुसैन पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के प्रिय नेताओं में शुमार हैं। उनको बेहद शांत, सौम्य और ईमानदार छवि के लिए जाना जाता है। उनका बेदाग राजनीतिक करियर उनको पार्टी के बड़े फैसले लेने में हमेशा साथ रखता है। भाजपा ने उन्हें विधान परिषद चुनाव में प्रत्याशी बना करके अल्पसंख्यक समुदाय के प्रति बड़ा संदेश दिया है। वर्तमान में विधान परिषद और विधानसभा में भाजपा का कोई भी अल्पसंख्यक चेहरा नहीं है। ऐसे में पार्टी ने शहनवाज हुसैन के जरिए एक पत्ते के रूप में इसका इस्तेमाल किया है। आने वाले दिनों में भाजपा इसके जरिए राजनीतिक समीकरण साधने की भी प्रयास करेगी। भाजपा की ओर से एक बड़ा दाव खेला गया है, जिसमें शहनवाज हुसैन का नाम सामने आ रहा है और उनके नाम पर अब भाजपा ने मुहर लगा दी है कि अब केंद्र की राजनीति के बाद अब वो बिहार की राजनीति में भी अपना जलवा दिखाएंगे। बहरहाल इस तरह की तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ बने रहिए। अगर आप इस वीडियो को हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिएगा। अगर आप यूट्यूब पे देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।